दोस्तों बिजनेस जितना ग्रो होता है बिजनेस में प्रॉब्लम्स उतनी ज़्यादा आती है। हमारे साथ ऐसे बहुत सारे ऑनलाइन सेलर्स हैं, रीसेलर्स हैं, जिनका बिजनेस तेज़ी से शुरू में ग्रो होता है, लेकिन ग्रो होने के कारण वो अपने कस्टमर्स को वेबसाइट में नहीं शिफ्ट कर पाते, एक वेबसाइट नहीं बना पाते और क्या होता है मैनुअली मैनेज नहीं कर पाते जब बिजनेस ग्रो होता है और फिर थोड़े समय के बाद उनका बिजनेस वापस डाउनफॉल में आ जाता है। तो आज इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि अपने बिजनेस ग्रो होने पे कैसे आप अपने कस्टमर्स को एक सोशल कॉमर्स वेबसाइट पे शिफ्ट कर सकते हो, यानी कि अपने पूरे बिजनेस को एक वेबसाइट पे शिफ्ट कर सकते हो और उससे अपने बिजनेस को तेजी से ग्रो कर सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं lakshit sethiya और आप देख रहे हैं social seller academy. आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे टूल्स बताऊंगा जिससे आप फ्री में अपनी ecommerce website, अपनी सोशल कॉमर्स वेबसाइट बना सकते हो, जिससे आप अपने कस्टमर्स से तेजी से ऑर्डर ले पाओ और कस्टमर का डेटाबेस उस वेबसाइट पे सेव कर पाओ। तो जैसा कि आप सभी को पता है, जब बिजनेस ग्रो होता है ना, तो अकेला एक पर्सन पूरे बिजनेस को कंट्रोल नहीं कर पाता, क्योंकि बहुत सारी चीजें होती है, सेल्स होती है, मार्केटिंग होती है, कस्टमर डेटाबेस सेव करना होता है, नए नए प्रोडक्ट्स लोगों को अपडेट करना पड़ता है। और ऐसी सिचुएशन में आपको एक ऐसा टूल चाहिए, एक ऐसी वेबसाइट चाहिए जो आपके लिए ये सारा चीज का काम करे और सिर्फ आप एक ही चीज में फोकस करो, वो है ट्रैफिक लाने में, कस्टमर्स को लाने में। इस वीडियो में मैं ये भी बताऊंगा कि अपनी वेबसाइट पे कस्टमर्स कैसे लाते हैं। तो दोस्तों, ऐसे सोशल कॉमर्स वेबसाइट बनाने के लिए चार पांच बहुत अच्छे टूल्स हैं। एक तो shopify है, जहां पे आप प्रोफेशनल ecommerce website बना सकते हो। शुरू में मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि उसमें भी आपको पैसा देना पड़ेगा, पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। फिर वू कॉमर्स है, जहां से आप बहुत अच्छी ecommerce website बना सकते हो। लेकिन मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा कि इनिशियली जब आप स्टार्ट कर रहे हो तो दुकान एप्लीकेशन से कर लो, क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट ऐप है। दुकान एप्लीकेशन से आप अपनी एक सिंगल लिंक की एक वेबसाइट बना सकते हो और सबसे पहले तो आपको उनकी तरफ से एक लिंक मिलेगी, उनकी तरफ से एक वेबसाइट वाली लिंक मिलेगी। अगर आपको चेंज करना है, कस्टमाइज करना है, अपने खुद का डोमेन नेम वहां पे डालना है, तो आप फर्दर वो भी कर सकते हो। आइए मैं आप सभी को सिखाता हूं कि dukaan app में कैसे अपनी वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो और किस प्रकार से एक बहुत अच्छी वेबसाइट बना सकते हो। तो एक बार साइन अप करने के बाद, एक बार अपना अकाउंट क्रिएट करने के बाद आप देख सकते हैं ये इनका होम पेज है। होम पेज में सबसे पहले आप ऊपर से आओ तो अपनी दुकान को ऑन कर सकते हैं या ऑफ कर सकते हैं। तो बहुत बार ऐसे होता है कि गुरुवार या फिर संडे को हम छुट्टी में होते हैं, तो हम अपनी दुकान को वहां से ऑफ कर सकते हैं ताकि आपको ऑनलाइन ट्रैफिक ना आ पाए आपके बिजनेस पे और उस दिन आपकी सेल्स ना हो। फिर आप देख रहे हैं ये सिंपली यहाँ से इस लिंक को क्लिक करके आप अपना वेब स्टोर देख सकते हैं कि किस प्रकार से आपकी वेबसाइट बनेगी, कैसी आपकी वेबसाइट दिखेगी। तो जब भी आपको फ्रंट एंड देखना है, सामने वाला पार्ट देखना है वेबसाइट का, तो आप यहां से जाके देख सकते हैं। यहीं से ही आप अपनी वेबसाइट को शेयर भी कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको ओवरव्यू मिल जाएगा कि कितने ऑर्डर्स होते हैं, कितने सेल्स हैं आपके, अभी तक के कितने प्रोडक्ट के व्यूज है, कितने लोगों ने आपके प्रोडक्ट को देखा है और आपके स्टोर में ओवरऑल कितने व्यूज आए हैं। फिर कोई भी न्यू ऑर्डर आएगा तो वो आपको नीचे ही दिख जाएगा उसका स्टेटस। अब जब आप ऑर्डर सेक्शन में जाएंगे तो ये सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है। यहाँ पे कोई भी आपको ऑर्डर आएगा तो आपको लाइन से यहाँ पे ऑर्डर्स दिख जाएंगे, आपको पता चल जाएगा कि ऑर्डर को एक्सेप्ट करे कि रिजेक्ट करे, ऑर्डर को आगे शिप हुआ है कि नहीं हुआ है, ऑर्डर डिलीवर्ड हुआ है कि नहीं हुआ है, ये तीनों स्टेटस आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। आपको सिर्फ एक्सेप्ट करना है और आपके कस्टमर को नोटिफिकेशन चले जाएगा। जैसे आप कस्टमर ने आपको ऑर्डर प्लेस किया, आपको ऑर्डर Dukaan App में आ गया, आपको सिर्फ उसको एक्सेप्ट करना है, कस्टमर को नोटिफिकेशन चले जाएगा कि जो सप्लायर है उन्होंने आपके प्रोडक्ट को, आपके ऑर्डर को एक्सेप्ट कर लिया है। फिर जैसे ही आप शिपिंग करेंगे कस्टमर को फिर मैसेज चले जाएगा, जो सप्लायर है उसने प्रोडक्ट को शिप कर दिया है। इनफैक्ट जब प्रोडक्ट डिलीवर हो जाएगा तब फिर आप वहां पे डिलीवरी का बटन एक दबा सकते हैं, जिससे कस्टमर को फिर मैसेज चले जाएगा कि जो प्रोडक्ट है वो कस्टमर के पास डिलीवर हो गया है। तो बेसिकली नोटिफिकेशन से थोड़ा सा प्रोफेशनलिज्म लगता है और कस्टमर को भी बहुत ज्यादा कन्वीनियंस होती है कि बार बार उनको पूछना नहीं पड़ता। फिर जो मेरे को सबसे अच्छी चीज लगती है Dukaan App में वो है सिंपल, आप यहाँ से बहुत सारे प्रोडक्ट अपलोड कर सकते हो। यहाँ पे ऐड का बटन है, जैसे ही ऐड प्रोडक्ट में आप करेंगे तो आप प्रोडक्ट नेम डाल सकते हैं, प्रोडक्ट की इमेजेस वगैरह डाल सकते हैं, प्रोडक्ट का जो भी डिस्क्रिप्शन है, जो भी वेरिएंट है, जो भी प्राइजेस है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। और ये भी बता सकते हैं कि कितना स्टॉक में है प्रोडक्ट, प्रोडक्ट को लाइव रखना है कि नहीं रखना है। एक बार जब आप प्रोडक्ट डाल दिए तो उसके बाद यहाँ से प्रोडक्ट को शेयर भी कर सकते हो। प्रोडक्ट की जो पीडीएफ फाइल होती है वो भी बना के व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हो और इनफैक्ट आप इमेज और टेक्स्ट फाइल भी शेयर कर सकते हो। फिर एक जो चीज़ है जो स्मॉल लेवल online sellers के लिए काफ़ी ज़रूरी है, यहाँ से आप अपने स्टोर को मैनेज कर सकते हो। बहुत सारी आपको यहाँ पे चीज़ें मिल जाएगी जिससे आप मार्केटिंग कर सकते हो। जैसे आपको मार्केटिंग डिज़ाइंस मिल जाएगी जहाँ से आप अपना business card, promo card, WhatsApp story में क्या क्या डालना है वो सारी चीज़ें यहीं से ही बना सकते हो। बहुत सारे लोग हैं वो कैनवा डॉट कॉम को अभी प्रेफर करते हैं कि कैनवा में अपनी खुद की इमेजेस वगैरह बना ले। अगर आपको कैनवा पे नहीं जाना है तो इनके पास खुद का इनबिल्ट टूल है जहाँ से आप इमेज क्रिएट कर सकते हो। फिर आप यहाँ से अपना ऑनलाइन पेमेंट की डिटेल्स डाल सकते हो, अपना यूपीआई नंबर के भी थ्रू अपना पेमेंट ले सकते हो कस्टमर से। डिस्काउंट कूपन बना सकते हो जब आप रीटारगेट करते हो, जब आपके पास बहुत सारे कस्टमर्स हो जाते हैं और आपको रीटारगेटिंग करना रहता है, अपने पुराने कस्टमर्स को कुछ वैल्यू देना रहता है ताकि वो बार बार आपके शॉप करे, तो ये बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी है कि डिस्काउंट कूपन्स बना दो और सारे अपने पुराने कस्टमर्स जो है, जो जो एक बार आपसे परचेज कर चुके हैं या आपकी हॉट लीड्स हैं, उनको आप डिस्काउंट कूपन प्रोवाइड कराइए। इससे बहुत तेजी से बिजनेस ग्रो होता है। फिर मैं आप सभी को हर वीडियो में बोलता हूं कि अपना डेटाबेस सेव करो कस्टमर का, क्योंकि database is the key to grow online business. और यहाँ पे आपको माय कस्टमर्स में आपके जितने भी जो जो कस्टमर्स है उनको आपका डेटाबेस मिल जाएगा। अब आपको रीटारगेटिंग के लिए व्हाट्सएप पे सेव करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक्सेल शीट में सेव करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, you know बहुत ज़्यादा हेडेक नहीं रहेगा। सिर्फ आपको एक ही जगह जाना है, एक ऐप के अंदर एक जगह में आपको अपने सारे कस्टमर्स मिल जाएंगे। अब आपको रीटारगेट करना है, उनको वापस अप्रोच करना है, उनको कोई ऑफर भेजना है, कोई भी रिक्वेस्ट करना है, तो आप सिंपली यहाँ से जाइए, अपने कस्टमर का स्टेटस देख सकते हैं, अपने कस्टमर को कॉल कर सकते हैं या फिर कस्टमर को व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो कस्टमर को मैनेज करना एक डैशबोर्ड में काफी इजी हो गया है। और फिर लास्ट में प्रोफाइल सेक्शन है जहां पे जाके आप अपनी प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं। इनफैक्ट दुकान एप्लीकेशन की बहुत अच्छी बात यह है कि ये पीसी में भी है, कंप्यूटर में भी बहुत अच्छा चलता है। कंप्यूटर में भी इसका जो बैकएंड है वो बहुत अच्छा है।
अगर आपको वेबसाइट डेवलप करानी है तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। वो आपका पर्सनल जो डोमेन है, जो भी आपका डोमेन है एक्स वाई जेड स्टोर, वो यहाँ पे इंटीग्रेट कर देंगे और आपकी एक बहुत अच्छी ecommerce स्टोर, आपकी वेबसाइट इजीली सोशल कॉमर्स में क्रिएट हो जाएगी, जिससे आप तेजी से अपने कस्टमर का ऑर्डर ले सकते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट क्रिएट हो जाएगी। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको नोटिफिकेशंस मिल रहा है, free of cost customer management मिल रहा है, हर चीज फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो यार जब आप एक ऐसे लेवल पे अपने बिजनेस को ले गए हो जब आपके पास 50-60 से ज्यादा कस्टमर्स डेली बेसिस पे आ रहे हैं और आप कस्टमर को मैनेज नहीं कर पा रहे हो, तो उस टाइम पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आप अपनी एक वेबसाइट क्रिएट करो, सोशल कॉमर्स वेबसाइट क्रिएट करो, ताकि तेजी से आप अपने लोगों को कन्वर्ट कर पाओ, आपको बार-बार प्रोडक्ट दिखाना ना पड़े। आप जो भी आपके पास कस्टमर्स आ रहे हैं उनको केटर करो, उनको बताओ, उनका क्वेश्चन प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व करो। लेकिन जब भी वो बोले कि और प्रोडक्ट देखना है या फिर प्रोडक्ट बाय करना है तो आप उनको अपनी वेबसाइट की लिंक दे दो। अच्छा, इस वीडियो में मेरा कहीं पे भी कोई पेड कोलैबोरेशन नहीं है दुकान वाले के साथ। दुकान एप्लीकेशन अभी काफ़ी अच्छा चल रहा है और काफ़ी अच्छा है, रिलायबल, ट्रस्टेबल और फास्ट एप्लीकेशन है। इनफैक्ट इसका जो फ्रंट एंड स्टोर है वो भी मेरे को बहुत अच्छा लगा, तो इसीलिए मैंने दुकान का एक एग्जांपल लिया है क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट है और बहुत अच्छी सर्विसेज है। अब आता है सबसे बड़ा सवाल कि अपनी इस वेबसाइट को मार्केटिंग कैसे करें। जितने अच्छे से मार्केटिंग करोगे जाहिर सी बात है उतने अच्छे ऑर्डर्स आएंगे। तो मार्केटिंग का दो तरीका होता है, एक होता है इनबाउंड मार्केटिंग, एक होता है आउटबाउंड मार्केटिंग। ये दोनों चीज को बहुत अच्छे से समझना। अगर कोई कस्टमर आपके पास आपके सोशल मीडिया अकाउंट से आपको देख के, आपको समझ के, आपके बिजनेस को समझ के आपके पास आ रहा है और आप उसको वेबसाइट दे रहे हो, तो वो हो गई इनबाउंड मार्केटिंग। तो बेसिकली इनबाउंड मार्केटिंग करने के लिए जो वेबसाइट की लिंक है ये अपने इंस्टाग्राम अकाउंट की जो बायो सेक्शन है वहां पे लगा दो। इसी वेबसाइट को अपने जो व्हाट्सएप बिजनेस का प्रोफाइल सेक्शन है वहां पे लगा दो और इनफैक्ट लोकल लिस्टिंग करो, ताकि कोई भी अगर सर्च करे, जैसे सपोज आप सूरत में बिजनेस कर रहे हैं, ऑनलाइन सेलिंग कर रहे हैं, कोई भी कोई भी सर्च करे कि best watch business in Surat, तो आपका जो बिजनेस है ये सबसे ऊपर आए। और लोकल लिस्टिंग करने के लिए दो तीन वेबसाइट्स बहुत अच्छी है। सबसे पहले गूगल माई बिजनेस में अपना रजिस्ट्रेशन करो, गूगल में रजिस्ट्रेशन करना तो सबको जरूरी है। सेकंड, कोरा में पब्लिश करते रहो, क्योंकि कोरा देखिए कुछ भी सर्च कीजिए कोरा सबसे ऊपर आता है। तो कोरा में सर्च को, कोरा में खुद से क्वेश्चन क्रिएट कर दीजिए कि best online shops in Surat या फिर best online businesses in Surat, और उसमें अपनी वेबसाइट को या अपने बिजनेस के बारे में लिख के पब्लिश कर दो, जिससे लोग जो जो ऑनलाइन गूगल पे सर्च कर रहे हैं वो आपके पास आ जाए। सेकंड जो तरीका है वो है थोड़ा सा पैसा खर्च के इनबाउंड मार्केटिंग करो, मतलब अपनी यूट्यूबिंग स्टार्ट करो। देखिए बहुत सारे एग्जांपल्स हैं जो बड़े-बड़े साड़ी मैन्युफैक्चरर्स हैं, होलसेलर्स हैं या रिटेलर्स हैं, ये अपना यूट्यूब में अकाउंट बना के ग्रो कर रहे हैं, जिनके पास लाखों में लाखों में सब्सक्राइबर्स हैं और उनके कस्टमर्स जो है यूट्यूब में आते हैं, वहां से वेबसाइट में जाते हैं, वेबसाइट से उनके व्हाट्सएप पे आते हैं और वहां से कन्वर्ट होते हैं। अगर शुरू नहीं किया हो तो यूट्यूबिंग और ब्लॉगिंग, यूट्यूब में कैसे प्रोडक्ट सेल करना है इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई है, उस वीडियो को जरूर देखना। ब्लॉग में अपने खुद का ब्लॉग लिख के, ब्लॉग से भी बहुत ज्यादा ट्रैफिक आती है, ब्लॉग भी गूगल में रैंक होता है, तो ब्लॉग से अगर ट्रैफिक लाना है या ब्लॉग से बेसिकली ब्लॉग बना के online business करना है, उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई है, रिसेंटली लॉन्च हुई थी वीडियो, उसको जाके देख सकते हो।
तो ये कुछ इनबाउंड मार्केटिंग के तरीके हैं जिसमें लोग खोज के आपके पास आते हैं, आपके बिजनेस को देख के या फिर खोज के। अब कुछ ऐसे तरीके होते हैं जिसमें हम लोगों के पास जा सकते हैं या बल्क में मार्केटिंग कर सकते हैं। जैसे सबसे पहला होता है ईमेल मार्केटिंग, कि बहुत सारे लोगों का ईमेल डेटाबेस ले लो और सबको ईमेल भेजते जाओ। जिन जिन का रिस्पॉन्स आया उन उनकी ईमेल को अलग सेपरेट करके रखो और फिर उनको भी ईमेल you know bulk में भेजो। तो बेसिकली ईमेल मार्केटिंग के लिए एक टूल है जिसका नाम है मेल चिंप। इसके बहुत सारे ट्यूटोरियल्स आपको यूट्यूब में ऑलरेडी मिल जाएंगे। मेल चिंप में आप ईमेल को ऑटोमेट कर सकते हो। जैसे कि आपने पचास हज़ार लोग को मेल भेजा, आपके पास सपोज 500 लोग का रिस्पॉन्स आया कि हाँ हम इंटरेस्टेड हैं, तो उन 500 लोगों को भी आप फर्दर ऑटोमेटिक तरीके से ईमेल भेज सकते हो और फिर बार बार ईमेल भेज सकते हो। इसको बोलते हैं ईमेल मार्केटिंग ऑटोमेशन। ये चीज़ आपको यूट्यूब में बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो बता के रखे हैं कि मेल चिंप को कैसे सेटअप करना है। सेकंड जो तरीका होता है वो है बल्क व्हाट्सएप मार्केटिंग। आपको मैंने बल्क व्हाट्सएप मार्केटिंग के बारे में बताया है, अपने टूल्स के बारे में बताया है। रिसेंटली वीडियो लॉन्च की थी ten tools for to grow your online business. उस वीडियो को देख सकते हो, समझ सकते हो कि कौन कौन से टूल्स को यूज करना है बल्क व्हाट्सएप मार्केटिंग करने के लिए। जो तीसरा सबसे अच्छा तरीका है वो है फेसबुक एड्स और इंस्टाग्राम एड्स। ये जब आप थोड़े एडवांस लेवल पे पहुंच जाओ, जब आपकी थोड़ी टीम ग्रो हो जाए, जब दो तीन लोग हो जाओ और आपके पास सिर्फ एक काम बचे मार्केटिंग करने का, बाकी आपके पास सेल्स के पास बंदा है जो सेल्स कर रहा है, आपके पास कस्टमर सपोर्ट के लिए बंदा है, आपके पास फोटोग्राफी के लिए बंदा है, आपके पास वेबसाइट मैनेज करने के लिए लोग हैं, सारी चीज है। उसके बाद आप मार्केटिंग में अगर घुस रहे हो तो डिजिटल मार्केटिंग में फेसबुक एड से अच्छा रिजल्ट आपको कोई नहीं दे सकता। अभी करेंटली फेसबुक एड्स बूम में चल रहा है। अगर आप सौ रुपए इन्वेस्ट करते हो तो आपको एक हज़ार लोग देखते हैं। ऑल्दो ये लोग उनके लोकेशन और उनके इंटरेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है, बट ऑन एन एवरेज सौ रुपए खर्चा करोगे तो एक हज़ार से ज़्यादा लोग देख लेंगे। तो आगे कैसे करना है उसके लिए भी एक वीडियो बनाइए, how to advertise your online business. यहाँ इस वीडियो को देख के आप एडवर्टीजमेंट एक बहुत अच्छा क्रिएट कर सकते हो और सिंपली फेसबुक मार्केटिंग में डेली का सौ, दो सौ, तीन सौ रुपये इन्वेस्ट करके कस्टमर रेगुलर बेसिस पे अपने बिजनेस पे ला सकते हो। तो आज इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीटली पूरी एक ग्रोथ स्ट्रेटेजी बताई कि अगर आप छोटे लेवल का online business कर रहे हैं और आपको 40-50 से ज़्यादा कस्टमर्स आ रहे हैं तो व्हाट्सएप पे मत अटके रहिए। बहुत सारे लोग गलती करते हैं कि व्हाट्सएप पे अटके रहते हैं, ग्रो नहीं कर पाते। तो ट्राई करो कि जितने भी आपके कस्टमर्स हैं उनको वेबसाइट पे शिफ्ट करो। ट्राई करो कि जितने कैटलॉग्स है वो वेबसाइट के थ्रू दिखाओ, ऑर्डर्स वेबसाइट से लो और जो भी कम्युनिकेशन आपको करना है कस्टमर से वो व्हाट्सएप पे करो। आपका जो बर्डन है वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा और यहां से आपका बिजनेस जो है तेजी से ग्रो होना शुरू हो जाएगा। याद रहे, सबसे ज्यादा ध्यान आपको डिजिटल मार्केटिंग पे ही देना है। जितनी ज्यादा मार्केटिंग होगी, जितनी ज्यादा टारगेट ट्रैफिक आएगी, जितनी ज्यादा ऑडियंस लोग आपकी वेबसाइट पे आएंगे, उतना ज्यादा आपका बिजनेस ग्रो होगा। तो आई होप आप इस वीडियो से कुछ सीखे होंगे। अगर सीखे होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और देखते रहिए social seller academy. Thank you so much guys for watching this video.